नमस्कार, Apurva's Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ एक इवनिंग स्नैक की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। शाम के वक्त भूख तो हर किसी को ही लगती है, लेकिन ये भूख इतनी भी नहीं होती कि हम कुछ हेवी खा लें। कुछ लाइट लेकिन टेस्टी खाने का मन करता है। यही छोटी छोटी भूख के लिए आज मैं एक छोटी सी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। बहुत जल्दी बनकर ये टेस्टी सी रेसिपी तैयार हो जाएगी। आज हम बनाएँगे Monaco biscuit sandwich. इसके लिए एक बर्तन में हम मेयोनीज़ डाल लेंगे। यहाँ मैंने तीन चम्मच एगलेस मेयोनीज़ यूज़ किया है। मेयोनीज़ डाल देने के बाद अब हम इसमें उबले हुए आलू डाल देंगे। आलू को मैंने उबाल कर छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। आलू डाल देने के बाद अब हम इसमें प्याज डाल देंगे। ये एक छोटे साइज़ का प्याज है, इसे भी बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़ों में काटना है। प्याज दे देने के बाद अब हम इसमें शिमला मिर्च डालेंगे। ये मीडियम साइज़ का एक शिमला मिर्च था, इसे भी मैंने बिल्कुल छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब हम इसमें हरी मिर्च डाल देंगे। ये दो हरी मिर्चें हैं। हरी मिर्च दे देने के बाद अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे। टमाटर के बीज को हटाकर इसे भी छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। आप अपने पसंदीदा और भी वेजीज इसमें ऐड कर सकती हैं। अच्छे से मिक्स हो जाए तब हम इसमें mixed herbs डाल देंगे। हर्ब्स दे देने के बाद अब हम इसमें छोटे चम्मच से दो चम्मच black pepper powder डाल देंगे। काली मिर्च पाउडर दे देने के बाद अब हम इसमें एक पिंच नमक डालेंगे। नमक दे देने के बाद इसमें दो चम्मच करीब केचप डाल देना है। Tomato ketchup दे देने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर ले। फिलिंग रेडी है। अब इसे साइड में रख लें। अब एक प्लेट ले लेना है। प्लेट में हम Monaco biscuit रख लेंगे। एक बिस्किट को डाल देने के बाद जो तैयार फिलिंग है, इसे हम ऊपर से रख देंगे। फिलिंग दे देने के बाद ऊपर से एक और बिस्किट लगा दे, आपका biscuit sandwich रेडी है। ऐसे ही हम दूसरे बिस्किट को ले लेंगे और इसमें हम मेयोनीज़ डाल देंगे। आप चाहें तो मेयोनीज़ की जगह केचप भी डाल सकती हैं। बिल्कुल थोड़ा सा मेयोनीज़ डालें और इसे चम्मच की मदद से पूरे बिस्किट में लगा लें। मेयोनीज़ पूरे बिस्किट में अच्छे से लग जाए तो ऊपर से जो फिलिंग हमने तैयार किया था इसे डालकर ऊपर से एक और बिस्किट लगा दें। ऐसे ही आप किसी दूसरे नमकीन बिस्किट के साथ बना सकती हैं। ये ऐसे तैयार हो गया है। बाकी के बिस्किट को भी हम ऐसे ही sandwich तैयार कर लेंगे। एक एक करके ऐसे बना लेना है। ऊपर से हम केचप लगाकर इसे सर्व करेंगे। आप देख सकते हैं कि biscuit sandwich मैंने बना लिया है। ऊपर से केचप लगा देना है।
ये बच्चे भी बना सकते हैं। इसे, इसकी फीलिंग की Ingredients अगर आप पहले से तैयार कर लें तो इसे बनने में बिल्कुल तीन से चार मिनट ही लगते हैं। Monaco biscuit sandwich रेडी है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी ये कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप मुझे फेसबुक में देख रहे हैं तो फॉलो करें और अगर यूट्यूब में देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लें। साइड में जो बेल आइकन दिख रहा है उसे प्रेस कर लें ताकि मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। Thank you, thanks for watching.